Guys, welcome to Resource Point. आज अभी हम लोग डिस्कस करने वाले Vision Ias के करंट अफेयर्स जो कि हमारे दिसंबर मंथ की है। तो काफ़ी टॉपिक हमारी कंप्लीट हो गई है। इकॉनमी की एक लेसन आ चुकी थी जो कि प्राइवेटाइजेशन और पब्लिक सेक्टर बैंक है। आज हम लोग स्टार्ट करेंगे यहाँ पे financial stability report and then यहाँ पे जितनी भी टाइम बचेगी वो हम लोग नेक्स्ट जो भी टॉपिक होगी उसे कवर करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अपनी आज की आर्टिकल। इससे पहले आप लोग के लिए एक छोटी सी न्यूज़ है कि अगर आप लोग यहाँ पे Vision Ias के टेस्ट सीरीज ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप लोग कर सकते हो फॉर प्रीलिम्स 2022। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ईमेल आईडी देखने को मिलेगा जिसमें कि आप लोग मेल करके ज्वाइन हो सकते हो। Let's coming to the next article जो कि है financial stability report. Reserve bank के द्वारा यहाँ पे ट्वेंटी फोर्थ इशू जो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट है वो यहाँ पे आपका रिलीज़ किया गया है। सबसे पहले ध्यान रखनी है कि this is biannual report जिसमें कि ये देखा जाता है कि फाइनेंशियल सिस्टम हमारे देश की इसकी क्या स्टेबिलिटी है या फिर क्या रिस्क है इसकी, इन पूरी इस पूरी तरीके से यहाँ पे आपका देखा जाता है, मेज़र किया जाता है। अब फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट है जो कि नाम से ही पता चल रहा है कि यहाँ पे आरबीआई के द्वारा फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को चेकआउट किया जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पे क्या-क्या हाईलाइट्स है, it means कि इस रिपोर्ट से क्या-क्या पता चला है, इसे हम लोग देख लेते हैं। ग्लोबल इकॉनमी के पर्सेप-, पर्सपेक्टिव में कहा जा रहा है कि जो ग्लोबल इकोनॉमिक रिकवरी है वो यहाँ पे अपनी मोमेंटम लॉस होते हुए दिख रही है। It means कि जो 2021 की सेकंड हाफ है उसमें उस तरीके से नहीं हमारा इकॉनमी, अ, हमारे देश का क्या ग्लोबल इकॉनमी रिकवर नहीं कर पा रही है जितनी करनी चाहिए थी। तो ये जो कोविड नाइन्टीन इन्फेक्शन है इसके कारण कंटिन्यूस जो है इकोनॉमिक लॉस देखने को मिल रहा है और ऊपर से कोविड नाइन्टीन की आप देखो कि न्यू वेरिएंट आते जा रही है। एक ओमिक्रॉन है, ओमिक्रॉन के कारण अभी थर्ड फेज़ भी इंडिया में देखने को मिल रहा है और काफ़ी शहरों में भी देखने को मिल रहा है। तो सप्लाई डिसरप्शन हो रहे हैं, यानी कि आप देखो कि बहुत सारा जो ट्रांसपोर्टेशन है वो बंद हो जाती है, बॉटल नेक देखने को मिलेगा, मॉनेटरी पॉलिसी स्टैंसेस में कहीं ना कहीं शिफ्ट हो जाती है। तो ये सारे जो है शॉर्ट टर्म इश्यूज़ देखने को मिलते हैं जिसका इम्पैक्ट लॉन्ग टर्म हो रही है। तो ग्लोबल इकॉनमी जो है वो रिकवरी बहुत स्लो हो रही है। अगर डोमेस्टिक इकॉनमी की बात करें, अपने देश की इकॉनमी की बात करें, तो यहाँ पे प्रोग्रेस जो वैक्सीनेशन में है ये तो होते ही जा रहा है। आप देखो वैक्सीनेशन जो हमारे यहाँ चलते आ रही है, first dose, second dose, even हमारे यहाँ 15 टू 18 इयर्स के बच्चों को भी वैक्सीनेशन देने की बात की जा रही है। तो ये काफ़ी तेज़ी से हो रही है, जिससे कि आप देखो कि रिकवरी की बात की जा रही है कि हम लोग फिर से यहाँ पे ट्रैक में आएंगे। जब यहाँ पे सेकेंड वेव ऑफ पेंडेमिक जो है वो चला गया तो हम लोग ट्रैक में आए, लेकिन फिर यहाँ पे थर्ड वेव देखने को मिला। बट हालांकि यहाँ पे आप देखो कि, अ, ये भी एक तरीके का साइन है कि यहाँ पे slowing pace more recently, it means कि यहाँ पे हम लोग धीरे धीरे कॉर्पोरेट सेक्टर्स जो है अपनी स्ट्रेंथ पकड़ रही है, बैंक क्रेडिट ग्रोथ जो है वो यहाँ पे इम्प्रूव होते जा रहा है। तो धीरे धीरे ही सही बट हमारे यहाँ की जो डोमेस्टिक इकॉनमी है वो रिकवर कर रही है बट स्लो पेस में। रिस्क असेसमेंट देखें कि कितनी रिस्क है, तो all board categories of risk, चाहे वो ग्लोबल लेवल पे हो या मैक्रो इकोनॉमिक हो या फिर फाइनेंशियल मार्केट हो या फिर इंस्टीट्यूशनल हो या फिर जनरल हो, सब में आप देखो मीडियम लेवल पे ही रिस्क देखने को मिल रहा है। और रिस्क यहाँ पे ग्लोबल और फाइनेंशियल मार्केट को लेकर ही है, जो कि काफ़ी ज़्यादा हायर रेट है अगर हम लोग यहाँ पे, रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड को देखें तो। एक तो यहाँ पे परेशानी इस चीज़ का है कि जैसे आप देखो कि जो कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक आया तो इसके कारण बहुत सारी जो है परेशानी आई, लॉकडाउन हुई, उसके बाद जो है बहुत ज़्यादा जॉब लॉस हुआ, बहुत सारी चीज़ें देखने को मिली। तो यहाँ पे अल्टीमेटली आपको रिजल्ट देखने को मिलेगा कि कमोडिटी की प्राइस जो है वो हाई हो गई। आज के डेट में आपको सारे सामान की प्राइस जो है वो आपको बढ़ते हुए देखने को मिलेगा। इवन ट्वेंटी ट्वेंटी के बाद ही जो सेकेंड फेज़ था उसके बाद ही महंगी हो गई थी, बट अभी भी आप देखो कि जनवरी से काफ़ी सामानों के दाम बढ़ गई है। डोमेस्टिक इन्फ्लेशन है, महंगाई आ चुकी है मार्केट में, साथ ही इक्विटी प्राइस वॉलेटिलिटी है। आप देख सकते हो कि प्राइस जो है ना वो कभी बहुत अप हो रहा है, कभी बहुत डाउन हो रहा है। एसेट क्वालिटी डिटोराइजेशन हो रही है, जो एसेट की क्वालिटी है वो यहाँ पे डे बाय डे जो है डाउन होते जा रही है। क्रेडिट ग्रोथ हो रहा है, साइबर डिसरप्शंस हो रहे हैं, जिसके कारण मेजर रिस्क आपको देखने को मिलेगा कि हमारे देश में ये फेस किया जा रहा है। उसके बाद हमारी जो सबसे इंपॉर्टेंट सेक्टर होती है जिसे हम लोग एमएसएमई सेक्टर कहते हैं, micro small and medium enterprises. यहाँ पे आप लोग देखो कि कोविड नाइन्टीन से सबसे ज़्यादा जो क्षति हुआ वो एमएसएमई सेक्टर में हुआ, लेकिन फिर भी हमारी सरकार बहुत ज़्यादा यहाँ पे फोर्स लगा रही है कि कहीं ना कहीं से एमएसएमई सेक्टर्स जो है उनमें ज़्यादा परेशानियाँ ना झेलनी पड़े, इसलिए कंटिन्यूस यहाँ पे आपका क्रेडिट दिया गया। और जो स्ट्रेस था micro small and medium enterprises में वो भी यहाँ पे देखने को मिला, बट कहीं ना कहीं सरकार हमेशा से होल्ड ऑन करने की कोशिश की। अब कुछ पैरामीटर देख लेते हैं और की फाइंडिंग क्या क्या है इस रिपोर्ट से वो देखते हैं, और कुछ डेफिनेशन है कुछ टर्म्स की जो कि आपकी यहाँ पे रिवाइज भी हो जाएगी और कुछ न्यू पॉइंट्स भी है जो कि आपका यहाँ पे कुछ न्यू चीज़ें जानने को मिलेगा। तो सबसे पहले है gross non performing asset ratio. यहाँ पे क्या पता चला है कि शेड्यूल कमर्शियल बैंक में नॉन परफॉर्मिंग जो gross non performing asset ratio है वो इंक्रीज़ हो सका। It means कि यहाँ पे आप देखो कि 2021 में 6.9 परसेंट था, 2021 में 8.1 परसेंट हो गया है। अब यही चीज़ें बताई जा रही है कि स्ट्रेस जो सेवियर स्ट्रेस सिनेरियो है इसमें आपका 9.5 परसेंट तक भी हो सकता है। एनबीएफसी के लिए देखिए, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी के लिए तो जो gross non performing asset ratio है वो यहाँ पे 2020 में डिक्लाइन हुआ था और 2021 के एंड में आप देख सकते हो जो कि 6.5 परसेंट तक ये बढ़ चुका था। तो ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। बट ये समझिए कि एनपीए होता क्या है। एक्चुअली एनपीए से ये इंडिकेट होता है ना कि किसी का बैंक जो बैंक का जो लोन है ना वो कितने डेंजर में है। It means कि आप देखो कि बैंकों के द्वारा लोन दी जाती है हर एक सेक्टर्स में लोगों को, फाइन, बट कितने रिपेमेंट हो रहे हैं, कितने लोग जो है यहाँ से लोन लेके जा रहे हैं, बट उस बैंक में कितने नंबर ऑफ जो लोन्स दिया गया है और उसके हिसाब से कितना रिपेमेंट हो पा रहा है, ये चीज़ें दर्शाती है कि बैंकों की स्थिति कितनी है। It means कि बैंकों का लोन जो है वो कितना डेंजर में है। तो जितना ज़्यादा यहाँ पे हाई ग्रॉस एनपीए रेशियो होगा उतना ये समझ में आएगा कि बैंक की जो एसेट क्वालिटी है ना वो बहुत पुअर है। It means कि आप देख सकते हो कि यहाँ पे एनपीए जो है वो ग्रॉस एनपीए बढ़ते जा रहा है। It means कि बैंकों की हालत बहुत ख़राब है। ये चीज़ें यहाँ पे ग्रॉस एनपीए से पता चलता है।
सी आर ए आर की अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे कहते हैं इसको capital to risk weighted asset ratio. It means कि एक बैंक का कितना कैपिटल है और उसमें से ये कितना रिस्क वेटेड एसेट रेशियो रखते हैं, ठीक है, रिस्क वेटेड एसेट रेशियो कितना रखते हैं। It means कि एक तरीके का रेशियो है जैसे ये पता चलता है ना कि बैंक का कैपिटल कितना है और कितना वो रिस्क संभाल पा रहे हैं। मान लीजिए कि बैंक के पास यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ है, फाइन। अब इस हंड्रेड रुपीज़ से आप देखो कि थ्री परसेंट तो सी आर आर मेंटेन करना पड़ता है, उसके बाद इन एटीन परसेंट यहाँ पे आपका एस एल आर मेंटेन करना पड़ता है। तो इसमें से आपका कितना बच गया, twenty two percent, twenty two percent आपका चला गया, यानी कि यहाँ पे आपका आ, कितना आ गया, सेवेंटी एट, ओके सेवेंटी एट यहाँ पे रुपीज़ बच गया, ट्वेंटी टू आपका जो है आरबीआई के साथ ये आपका सेव हो गया, यानी कि सीआरआर और एसएलआर के फॉर्म में। तो सेवेंटी एट रुपीज़ में से भी कितना बैंक लोन दे सकती है, कि टोटल कैपिटल तो यहाँ पे सेवेंटी एट हो गया, बट यहाँ पे कितना लोन दे सकती है और कितना रिस्क जो है वो झेल सकती है। तो यहाँ पे कोई कोई बैंक होती है जिसमें कि आप देखो यहाँ पे C R A R maintain करना होता है, जो कि बैंकों का यहाँ पे आप देखो बेसल थ्री नॉर्म्स के हिसाब से फिफ्टीन परसेंट है, बट बैंक यहाँ पे एट टू नाइन परसेंट इसको फॉलो करती है। तो एट टू नाइन परसेंट, चलिए यहाँ पे नब्बे रुपीज़, ठीक है, एट टू नाइन परसेंट मान लीजिए कि यहाँ पे आपका जो है नब्बे रुपीज़ जो है यहाँ पे कहा जाता है कि ठीक है ये रिस्क वेटेड है। लेकिन इसमें से आप समझो कि सौ रुपया अगर यहाँ पे कैपिटल है और उसमें से नब्बे रुपीज़ जो है ये रिस्क वेटेड है, यानी कि इसको जो है लोन के फॉर्म में निकाला जा सकता है। अब बैंक अपने पास दस रुपया रखती है कि नब्बे रुपीज़ जो है अगर चला गया तो कुछ तो वापस आएगा, टोटल वापस नहीं आएगा। तो तो बैंकों के पास एटलीस्ट अपने आप को बचाने के लिए दस रुपये तो बैंक के पास है, अगर हम लोग सारी बातों को हटा देते हैं, C R R, S L R को, एस एल आर को आप साइड रखो तो। तो इसको कहते हैं कि रिस्क यहाँ पे सी आर ए आर है कि रिस्क वेटेड एसेट रेशियो कितना है। अब यहाँ पे इससे क्या पता चलता है कि आप लोग देख सकते हो कि कहा जा रहा है कि जो शेड्यूल कमर्शियल बैंक का जो सी आर ए आर है वो यहाँ पे बढ़ते ही जा रहा है और sixteen percent twenty twenty one में आ चुका है। It means कि बैंकों के पास जितना कैपिटल नहीं है बैंक उससे ज़्यादा लोन दे रही है, तो अल्टीमेटली यहाँ पे घाटा ही होगा, बैंक को बाद में चल के बोरो करना होगा या फिर बैंक को जो है यहाँ पे लोन वगैरह रिपेमेंट नहीं हो रहे, तो इससे बैंकों की परफॉर्मेंस जो है यहाँ पे डाउन होगी। उसके बाद थर्ड है पी सी आर, जो प्रोविजनिंग कवरेज रेशियो है। पी सी आर एक तरीके का रेशियो है जिसमें कि ग्रॉस एन पी ए जो है ना उसका देखा जाता है और ये इंडिकेट करता है कि कितना फंड जो है बैंक का वो यहाँ पे रखा गया है, जिससे कि लोन जो लॉस हो रहे हैं ना उसको कवर करने के लिए। It mean कि मान लीजिए कि हंड्रेड रुपीज़ बैंकों के पास है और पचास रुपये का लोन दे दिया गया है, तो यहाँ पे अभी भी बैंक के पास कितना है, पचास रुपया है, क्योंकि अगर ये लोन वापस नहीं आता है तो बैंक के पास पचास रुपया है इसको कवर अप करने के लिए। तो ये प्रोविजनिंग कवरेज रेशियो भी होता है। शेड्यूल कमर्शियल बैंक का आप देखो तो सिक्सटी एट परसेंट रहा है, वो भी ट्वेंटी ट्वेंटी वन के सितंबर में। तो ये भी खराब परफॉर्मेंस का ही यहाँ पे इंडिकेशन है कि प्रोविजनिंग कवरेज रेशियो भी इतना ज़्यादा आपको देखने को मिल रहा है। सो ये तीन बातों पे यहाँ पे आपका मेजर किया गया है कि ग्रॉस Non performing asset, C R A R और प्रोविजनिंग कवरेज रेशियो। तो ये तीनों को समझने की कोशिश कीजिए। तीनों अगर यहाँ पे हाई रहता है तो इससे पता चलता है कि बैंकों की स्थिति यहाँ पे ख़राब है। So this is all about the यहाँ पे रिपोर्ट जो कि फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट की है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, थोड़ा बहुत इसको याद रखिएगा। ये, ये जो तीन पॉइंट है ना, इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा और इसकी डेफिनेशन भी, ओके, क्योंकि डायरेक्टली आप देखो कि प्रीलिम्स में इसी तरीके का क्वेश्चन आता है, कोई ज़्यादा टफ आती नहीं है इकॉनमी से, तो इस चीज़ को आप समझ सकते हो। नेक्स्ट आते हैं फिनटेक में। सो what is fintech? यहाँ पे देखिए प्राइम मिनिस्टर के द्वारा इनॉग्रेट किया गया है इन्फिनिटी फोरम, एक लीडरशिप फोरम है जो कि फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी के ऊपर है। तो फाइनेंशियल का फिन हो गया, टेक्नोलॉजी का टेक हो गया, इसलिए इसको फिनटेक कह रहे हैं। और इस चीज़ को यहाँ पे इनॉग्रेट किया गया है, तो ये आपका वीसी के थ्रू किया गया है, ठीक है। चलिए देख लेते हैं कि ये है क्या। तो यहाँ पे होस्ट किया गया है I F S C A के द्वारा, international financial service centre authority के द्वारा, जो कि काम करते हैं सरकार के तहत, और ये कोलैबोरेशन किया हुआ है गिफ्ट सिटी जो कि आपका गुजरात में है और ब्लूमबर्ग के साथ। तो ये चीज़ें यहाँ पे आई है। इसमें क्या है ना कि इसमें जितने भी लीडिंग माइंड्स है पूरे वर्ल्ड में बिजनेस को लेकर, टेक्नोलॉजी को लेकर, तो ये एक साथ आएंगे, डिस्कस करेंगे कि कैसे टेक्नोलॉजी और इनोवेशन जो है वो यहाँ पे हमारे यहाँ इंक्लूसिव ग्रोथ करेगा, ह्यूमैनिटी यहाँ पे लार्ज नंबर पे, अ, यहाँ पे निकल कर आएगा, क्योंकि जो भी ग्रोथ होगी वो ऐसी ग्रोथ होनी चाहिए किसी देश में जो कि उस देश के रहने वाले लोगों को अल्टीमेटली फ़ायदा हो, अल्टीमेटली उनकी लिविंग स्टैंडर्ड बढ़े। तो इस चीज़ पे काम होगा क्योंकि टेक्नोलॉजी के बिना चल नहीं रहा है। आप भी यहाँ पे टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके ही मेरी वीडियोस देख रहे हो और, और साथ ही साथ इनोवेशन, ये देख सकते हो कि कितना अच्छ-, कितनी अच्छी तरीके की ये इनोवेशन है यूट्यूब, जिसके थ्रू आप लोग घर बैठ के या फिर कहीं पे भी बैठ के आप हमारी लेसन्स देख पा रहे हो। कुछ भी आप लोग जो है, जो भी अर्जित आपको ज्ञान करनी है तो वो चीज़ें आप लोग यूट्यूब से गेन कर पा रहे हो। तो ये भी एक काइंड ऑफ इनोवेशन के ही फील्ड में आता है। तो ये चीज़ें यहाँ पे आएगी। अब देख लेते हैं इंडिया का जो फिनटेक टेक्नोलॉजी है ये है क्या, इसमें टर्म्स एंड कंडीशन क्या है। फिनटेक जो कि आप समझ सकते हो यहाँ पे कि ये आपका फिनेंशियल टेक्नोलॉजी है, एक कॉन्ट्रैक्शन है जिसमें कि फाइनेंस और टेक्नोलॉजी दोनों को साथ रखा गया। ये एक बहुत बड़ा टर्म है जिसमें कि आपका टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन पे ध्यान दिया जाएगा, साथ ही फाइनेंशियल सर्विस पे भी ध्यान दिया जाएगा। अब यहाँ पे इंडिया की जो फिनटेक इंडस्ट्री है इसकी वैल्यू आप देख सकते हो तो 50 से 60 बिलियन डॉलर तक का रहा है, वो भी फाइनेंशियल ईयर 20 की बताया जा रही है। और यहीं अगर हम लोग बॉस्टन, अ, कंसल्टिंग ग्रुप रिपोर्ट के हिसाब से देखें तो यहाँ पे ये बताया गया कि इंडिया की जो फिनटेक कंपनी है इसकी वैल्यूएशन और बढ़ेगी जिस तरीके से यहाँ पे काम हो रहा है। तो 2025 तक आप देखो कि अभी तो 50-60 बिलियन है, बट ये कहा जा रहा है कि 2025 तक ये 150 से 160 बिलियन तक का यहाँ पे आपका, अ, इस इंडस्ट्री की वैल्यूएशन हो सकती है। तो it means कि यहाँ पे ग्रोथ बहुत अच्छा है, इसकी यहाँ पे अप्रोच बहुत अच्छी है। तो यहाँ पे फ्रंट रनर जो है, यानी कि जो भी इकॉनमीज़ में आप देखते हो कि जो फ्रंट रनर्स होते हैं इन टर्म्स ऑफ जो फिनटेक अडॉप्शन होते हैं, तो यहाँ पे अडॉप्शन रेट भी है कि कितने लोग जो है इस इंडस्ट्रीज़ को अडॉप्ट कर रहे हैं, मान रहे हैं, तो ये भी 87% तक है। अगर ग्लोबल एवरेज देखें तो फिनटेक कंपनी ग्लोबल लेवल पे 64% ही है, बट हमारे यहाँ इस पर बहुत काम हो रहा है। तो इंडिया थर्ड लार्जेस्ट यहाँ पे फिनटेक इकोसिस्टम, अ, यहाँ पे आप देख सकते हो कि ग्लोबली है, तो हमारे यहाँ बेटर यहाँ पे पोटेंशियल भी है। बट देख सकते हैं कि किस किस सेक्टोरल जो है यहाँ पे पोटेंशियल है कि कैसे हमारे यहाँ फिनटेक कंपनीज जो है वो इतना ग्रोथ कर पा रही है।
सबसे पहले अगर क्रेडिट की बात करें तो फिनटेक सोल्यूशंस जो है इसमें काफ़ी पोटेंशियल है कि जो लेंडिंग और इन्वेस्टमेंट लैंडस्केप है ना उसको ये बेटर तरीके से ट्रांसफॉर्म करते हैं। It means कि फिनटेक से क्या होता है कि काफ़ी कस्टमर्स को या फिर जो भी लोग अपने बिजनेस को स्टार्ट करते हैं तो उनको कैपिटल बहुत आसानी से मिल जाती है, पैसे मिल जाते हैं। कोई भी बिजनेस स्टार्ट करना है, कोई भी काम करना है, अगर कंज्यूमर को पैसे टाइम पे मिल रहे हैं और वो भी आपका चीपेस्ट रेट में मिल रहे हैं तो फिर और क्या चाहिए। साथ ही यहाँ पे ऑनलाइन सर्विस भी प्रोवाइड करते हैं फिनटेक, जो कि डायरेक्टली यहाँ पे लेंडर्स और जो बोरोवर्स है उनकी जो भी डिमांड है उसको मैच करता है। तो जो भी यहाँ पे इंडिविजुअल हो गए, बिजनेस, बिजनेसमैन हो गए, तो उनको अगर जिस हिसाब का यहाँ पे क्रेडिट चाहिए तो उनको ऑनलाइन सर्विस के थ्रू भी मिल जाता है। तो ईजी एक्सेस है। जैसे कि आप देखो कि क्राउड फंडिंग हो गई, पीयर टू पीयर लेंडिंग हो गई, तो ये सारा एक टाइप है जिसके तरफ से आप देखो कि इसी के थ्रू जो है यहाँ पे आपको लेंडिंग वगैरह दी जाती है। तो ये भी एक अलग प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम नहीं, एक पॉइंट है जो कि यहाँ पे क्रेडिट है, जो कि इसकी एक फर्स्ट सेफ साइड आपको देखने को मिलेगा। पेमेंट की अगर हम लोग बात करें तो फिनटेक जो है इसमें कुछ सर्विस प्रोवाइड किया जाता है, जैसे कि यहाँ पे ट्रांसफ़र ऑफ फंड अनेबल है, यानी कि बहुत सारे जो है केसेस में, चाहे वो पर्सन टू पर्सन हो गया, पर्सन टू मर्चेंट है, गवर्नमेंट टू पर्सन है, इन सब में यहाँ पे फंड की ट्रांसफ़र होती है। फॉर इंस्टेंस आप देख सकते हो कि जो यूपीआई आप यहाँ पे यूज़ करते हो तो यूपीआई के द्वारा भी यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा इसका इस्तेमाल किया जा रहा है, जिससे कि जो हमारी पेमेंट सेक्टर है देश में, वो ऑनलाइन पेमेंट सेक्टर ये काफ़ी बूस्ट कर रहा है। तो इसलिए पेमेंट वाली जो सेक्टर्स है उसमें काफ़ी हद तक ये हेल्प कर पा रहा है फिनटेक कंपनी। इंश्योरेंस और एडवाइजरी सर्विस अगर हम लोग देखें तो फिनटेक फर्म्स जो है ना ये काफ़ी अच्छा खासा प्लेटफॉर्म भी प्रोवाइड करते हैं कस्टमर को कि वो अपनी जो भी मनी है उसको सेव करे या फिर मनी को बेटर तरीके से इन्वेस्ट करे या फिर जो अपना धन है उसको सही तरीके से वो मैनेज करे। और एक बहुत सारी यहाँ पे कैटेगरीज दी जाती है जिसके बेसिस पे वो चूज़ कर सकते हैं, जैसे कि पर्सनल लोन हो गया, होम लोन हो गया, क्रेडिट कार्ड हो गया, सेविंग अकाउंट है, म्यूचुअल फंड है। तो ये सारे बहुत सारे स्कीम्स आपको देखने को मिलेगा जिसके थ्रू जो है यहाँ पे इंश्योरेंस और जो एडवाइजरी सर्विस है वो यहाँ पे बेटर तरीके से फिनटेक में काम करती है। पेंशन की अगर हम लोग बात करें तो फिनटेक अनेबल टेक्नोलॉजीज़ जो है जैसे कि रोबो एडवाइस है, तो इससे आप देखो कि फाइनेंशियल प्लानिंग जो है वो ज़्यादा से ज़्यादा एक्सेसिबल हो जाता है। फिनटेक जो है इससे इसके थ्रू क्या है कि जो पेंशन स्कीम की जो ऑपरेशन है, यानी कि पेंशन स्कीम जो लोगों को दी जाती है उसकी ऑपरेशन की एफिशिएंसी बढ़ जाती है, और वो भी रिस्क मैनेजमेंट करके, इन्वेस्टमेंट प्रोसेस का ऑटोमेशन करके, तो ये सब ये सब काम करके होता है। साथ ही अकाउंट एग्रीगेटर यहाँ पे सर्विस भी है। ये सर्विस है जिसमें कि फाइनेंशियल डेटा जो कस्टमर की है ना उसको एग्रीगेट भी किया जाता है डिफरेंट डिफरेंट फाइनेंशियल सर्विस से, यानी कि एक कस्टमर है उनको अगर बहुत सारे फाइनेंशियल सर्विस प्रोवाइड किया जा रहा है तो उनकी डेटा को एक जगह जो है इकट्ठे करके रखा भी जा सकता है। ऐसा यहाँ पे फिनटेक टेक्नोलॉजी में आपका फैसिलिटी है। साथ ही टू थाउजेंड सिक्सटीन में क्या हुआ था कि आरबीआई के द्वारा एक गाइडलाइन भी रिलीज़ की गई थी, वो भी एनबीएफसी के लिए, नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी के लिए, कि यहाँ पे अकाउंट एग्रीगेटर होने चाहिए। It means कि एक कस्टमर के नाम पे कौन-कौन सी फैसिलिटी दी जा रही है उनकी यहाँ पे एक डेटाबेस क्रिएट करनी चाहिए, जिसमें कि एक पर्सन का नाम अगर यहाँ पे इंटर किया जाए तो उनसे रिलेटेड जो भी फैसिलिटी उनको दिया जा रहा है वो सारी एक जगह खुल के आ रहा है। तो ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है जिससे कि काम कम हो जाता है, आसान हो जाता है और जो डुप्लीकेशन होती है उस तरीके की प्रॉब्लम जो है वो यहाँ पे निकल जाती है। ट्रेड फाइनेंस की अगर हम लोग बात करें तो जो इनवॉइस ट्रेडिंग है ये एक अलग ही आपको एरिया देखने को मिलेगा फिन, फिनटेक एप्लीकेशन का हमारे देश में। इससे क्या होता है कि एमएसएमई सेक्टर्स को काफ़ी मदद मिलती है, यानी कि एमएसएमई सेक्टर्स आप देखते हो कि हमारे देश में इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद इसलिए है, और फ़ायदेमंद इन द सेंस कि इसमें आप देखो कि 40% से ज़्यादा लोग जो है एम्प्लॉयमेंट है, यानी कि खुद को ही यहाँ पे जॉब दे के बैठे हैं। जीडीपी में आप देखो 30% से ज़्यादा ये कॉन्ट्रीब्यूट करती है। हमारे देश में जो भी प्रोडक्शन होता है 40% तक प्रोडक्शन होता है जो कि एमएसएमई सेक्टर्स के थ्रू होता है। एक्सपोर्ट सेक्टर्स में आप देखो तो thirty five, thirty five percent से ज़्यादा जो हमारे देश से एक्सपोर्ट होता है प्रोडक्ट का वो एमएसएमई सेक्टर्स का ही then है। So that's why micro small and medium enterprises को सरकार भी बहुत ज़्यादा हेल्प करती है। तो ट्रेड फाइनेंस में आप देखो कि यहाँ पे मनी क्रंचेस बहुत ज़्यादा था, इसमें लोगों को इश्यूज़ बहुत ज़्यादा निकल कर आ रही थी, बट वो सारी चीज़ें यहाँ पे ट्रेड फाइनेंसिंग के थ्रू जो है यहाँ पे आपका ख़त्म होते हुए देखने को मिल रहा है। फॉर एग्जांपल आप देख सकते हो ये ट्रेड्स है जो कि एक ऑनलाइन मैकेनिज्म है जिसके थ्रू यहाँ पे एमएसएमई सेक्टर्स में अगर फाइनेंसिंग की ज़रूरत है, पैसे की ज़रूरत है यहाँ पे, तो वो चीज़ें यहाँ पे ट्रेड्स के थ्रू मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें हैं जिसमें कि ये बताया गया कि हमारे देश में फिनटेक जो इंडस्ट्री है वो इतना बूम क्यों कर रहा है और हम लोग थर्ड लार्जेस्ट जो है कैसे पूरे ग्लोबल लेवल पर आ रहे हैं फिनटेक कंपनी को लेकर। हमारे यहाँ कैपिटल की फैसिलिटी अच्छी है, पेमेंट वगैरह यहाँ पे दिया जाता है बेटर तरीके से, इंश्योरेंस और पेंशन में भी यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, अकाउंट एग्रीगेटर सर्विस है और साथ ही साथ ट्रेड फाइनेंस है। लेकिन फिर भी आप देखो कि ऐसा तो नहीं है कि सब कुछ बहुत ही यहाँ पे हंड्रेड एंड हंड्रेड है, कहीं ना कहीं यहाँ पे प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, चैलेंजेस है, इश्यूज़ है जो कि फिनटेक सेक्टर्स हमारे देश में फेस कर रही है। सबसे बड़ी बात है कि हम लोग बात तो कर रहे हैं कि पेमेंट पेमेंट हमारे यहाँ ऑनलाइन हो रहा है, यूपीआई यूज़ कर रहे हैं, लेकिन आप देखो कि ऑनलाइन में भी आप देखो कितना ज़्यादा ब्रीचेस हो रही है डेटा की, डेटा सिक्योरिटी की प्रॉब्लम है, इवन प्राइवेसी रिस्क की भी प्रॉब्लम है, क्योंकि हमारे देश में तो अभी तक कानून आया नहीं है जो कि हमारे आर्टिकल 21 के तहत जो राइट टू प्राइवेसी का अधिकार दिया गया है, एक फंडामेंटल राइट बनाया गया है, तो इस अधिकार को भी प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ तो कानून होना चाहिए। हमारी जो प्राइवेट डेटाज है, जो प्राइवेसी है, वो तो यहाँ पे लीक हो सकती। तो मेनली यही प्रॉब्लम है कि डेटा सिक्योरिटी और प्राइवेट प्राइवेसी जो रिस्क है उसकी एक बहुत बड़ी समस्या देखने को मिल रही है। वेरिड अडॉप्शन है, ये इजी नहीं है कि हर एक टाइप की बिज़नेस जो है वो फिनटेक को अडॉप्ट कर ले। ओके, जैसे कि हम लोग कह रहे थे कि काफ़ी बिजनेसेस को यहाँ पे फ़ायदा होता है, काफ़ी बिजनेसेस जो है वो यहाँ पे आपको फिनटेक फिनटेक में देखने को मिलेगा, बट ये इतना आसान नहीं है कि हर तरीके के बिजनेस जो है वो फिनटेक को अडॉप्ट करें। ये स्पेशली कॉम्प्लिकेटेड देखने को मिलेगा उस तरीके की अर्थव्यवस्था में जैसे कि हमारा देश है, जिसमें कि एमएसएमई बहुत ज़्यादा डोमिनेट करते हैं, है कि नहीं। तो यहाँ पे आप लोग देखो कि काफ़ी प्रॉब्लम है कि डिजिटल एडॉप्शन हो सके, क्योंकि एमएसएमई सेक्टर्स में इस चीज़ की कमी देखने को मिलती है। रैपिडली चेंजिंग रेगुलेशंस है, it means कि रेगुलेटरी जो कंप्लाइंसेस है वो उसके साथ साथ आप देखो कि खर्चे बहुत होते हैं, फ्रीक्वेंट चेंजेस देखने को मिलेगा जो कि यहाँ पे बिजनेस कॉन्फिडेंस को उस तरीके से मदद नहीं करते हैं। एक फ्यू रेगुलेशन है जैसे कि regulations for the investment exit है, क्रिप्टो करेंसी आपको देखने को मिलेगा जो कि आज के डेट में काफ़ी ज़्यादा ये इसकी प्राइस वोलेटिलिटी होती है, यानी कि वोलेटाइल आपको देखने को मिलेगा कि कभी बहुत अप है कभी बहुत डाउन है। पेमेंट रेगुलेशंस की प्रॉब्लम है, डेटा की यहाँ पे प्रॉब्लम है, इवन इंफ्रास्ट्रक्चर सिक्योरिटीज़ की प्रॉब्लम है, कंज्यूमर यहाँ पे प्रोटेक्शन की प्रॉब्लम है। तो ये सारी प्रॉब्लम अभी भी एग्जिस्ट करती है, तो इसलिए यहाँ पे फिनटेक सेक्टर्स जो है हमारे देश में कहीं ना कहीं परेशानी झेलती है। लैक ऑफ फाइनेंशियल लिटरेसी है, लोगों को आज तक भी आप देखो कि अभी तक ऐसे बहुत सारे जगह है जहाँ पे ग्रामीण क्षेत्र है और लोगों को यहाँ पे जो मोबाइल फ़ोन है वो ऑपरेट नहीं करने आता है, इवन लैपटॉप ऑपरेट करने नहीं आता है। तो ये फिनेंशियल लिटरेसी है, डिजिटल इलिटरेसी तो है ही, फिनेंशियल इलिटरेसी है कि लोग समझ नहीं पाते हैं कि पैसे को कैसे मैनेज करना है। साथ ही साथ अवेयरनेस की कमी है। हमारे यहाँ सेवेंटी परसेंट जो पॉपुलेशन है देश की वो गाँव में रहती है और वो फिनटेक प्लेटफॉर्म को जो है यूज़ करती है, तो ये लार्जली कंसनट्रेटेड है अर्बन सेगमेंट में। It means कि ग्रामीण एरिया वाले लोग जो है ये फिनटेक को नहीं यूज़ कर पाते क्योंकि यहाँ पे ऑनलाइन सर्विस पे प्रोवाइड की जाती है और ऑनलाइन सर्विस यहाँ पे आपका देखो कि लोग नहीं समझ पाते। तो इस सेक्टर्स में काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है कि यहाँ पे स्मॉल सिटीज़ और टाउन्स में भी ये जो फिनटेक सेक्टर्स है उसको लाया जाए, जिससे कि ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पे इंक्लूजन हो सके। अब ये सारे तो चैलेंजेस थे। अब रोड अहेड में बताया जा रहा है कि हमें जो फाउंडेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर है उसे यहाँ पे स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है। सबसे पहले अगर हमें किसी भी सेक्टर्स को बूस्ट करना है तो उसके पीछे हमें जो इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत है उसको बूस्ट करना ही होगा। जैसे कि यहाँ पे फिनटेक की बात करें तो टेलीकम्युनिकेशन की ज़रूरत है, इसी के साथ साथ डिजिटल और फाइनेंशियल इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत है। और साथ ही साथ आप देखो कि ये इंफ्रास्ट्रक्चर जो है इससे क्या होगा कि डेटा कलेक्शन सही तरीके से हो पाएगा, हम लोग डेटा को प्रोसेस कर पाएंगे, ट्रांसमिशन कर पाएंगे, तो ये सारे बहुत सारा काम यहाँ पे हो पाएगा। कंड्यूसिव पॉलिसी फ्रेमवर्क है, ये जो सक्सेसफुल और लार्ज स्केल एडॉप्शन किया जा रहा है टेक्नोलॉजी का, इसमें आप देखो कि जो पॉलिसी फ्रेमवर्क है वो उस हिसाब से होना चाहिए जिसमें कि बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आपका कंसनट्रेटेड हो। It means कि यहाँ पे स्टैंडर्डाइज पे भी फॉलो करना होगा, फेयर और ट्रांसपेरेंट यहाँ पे एक्सेस होना चाहिए जितनी भी यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट हो रही है। साथ ही यहाँ पे जो फिनेंशियल सिस्टम है जिस तरीके का हमारे देश में, उसको भी समझने की ज़रूरत है। इससे क्या होगा कि जो ऑनगोइंग डायलॉग है, यानी कि इंडस्ट्री के साथ जो हमारा काम है, इनोवेटर्स हो गया, इनकम्बेंट हो गया, तो इन सब के साथ जो हमारा यहाँ पे ऑनगोइंग डायलॉग है उसको मेंटेन करने की ज़रूरत है। और साथ ही साथ यहाँ पे ग्लोबल अलायंस होनी चाहिए जो स्मॉल रिटेल मोबाइल पेमेंट है जिसकी लो वैल्यू है और हाई वेलोसिटी है। गवर्नमेंट को यहाँ पे मेनली फोकस करना चाहिए कि यूपीआई नेटवर्क को जो ग्लोबल अलायंस के साथ इसको और भी ज़्यादा एक्सटेंड करे। ये जो पार्टनरशिप है इससे क्या होगा कि सोशल और जो इंक्लूसिव यूज़ केस है वो हो सकेगा। It means कि जो लोगों को रेमिटांसेस मिलती है इंडिया में मेडिकल रीजन्स के लिए वगैरह वगैरह के लिए, तो वो सारी चीज़ें प्रॉपर तरीके से हो पाएगा।
मेनली यहाँ पे टारगेटेड जो डिजिटल लिटरेसी प्रोग्राम है वो चलाने की ज़रूरत है। जब तक लोग यहाँ पे मोबाइल, लैपटॉप ये सारी चीज़ों को ऑपरेट नहीं कर पाएंगे तब तक उनके लिए फिनटेक जो कंपनीज़ हैं वो किसी काम का नहीं है। तो गवर्नमेंट को मेनली यहाँ पे अवेयरनेस क्रिएट करने पे फोकस करना चाहिए कि मोबाइल पेमेंट कैसे करना है, वो भी रीजनल लैंग्वेज एडवर्टीज़मेंट में, क्योंकि लोग अपने लैंग्वेज में ज़्यादा समझ पाते हैं। हर एक लोग जो है इंग्लिश समझ नहीं पाते और हमारे देश में सत्तर परसेंट से ज़्यादा लोग जो है ग्रामीण क्षेत्र में रहते हैं, तो वो हिंदी भी प्रॉपर नहीं समझते, इंग्लिश की दूर की बात है, वो अपनी लैंग्वेज को ज़्यादा बेटर तरीके से समझते हैं। तो अगर उनको कुछ सिखाना है, कुछ नया चीज़ बताना है, तो बेटर है कि उनको उनके खुद के लैंग्वेज में सिखाइए। साथ ही साथ जो गवर्नमेंट है वो यहाँ पे इंडस्ट्री प्लेयर्स के साथ कोलैबोरेट करिए जिससे कि एक कंसेंसस बिल्ड हो सके। साथ ही विजुअल रिप्रेजेंटेशन यहाँ पे स्टैंडर्ड हो सके जो कि आपका पेमेंट सिस्टम का है। तो यहाँ पे क्या किया जा सकता है कि जो गवर्नमेंट है वो यहाँ पे इंडस्ट्री प्लेयर्स के साथ कोलैबोरेट कर सकते हैं, जिससे कि यहाँ पे जो विजुअल रिप्रेजेंटेशन है, जो हमारा पेमेंट सिस्टम है ग्रामीण एरिया में, उसको और ज़्यादा से ज़्यादा इम्प्रूव कर सकते हैं, यानी कि मर्चेंट लेवल पे भी और कस्टमर लेवल पे भी। तो इन दोनों तरीके से हम लोग जो है डिजिटल लिटरेसी प्रोग्राम पे यहाँ पे टारगेटेड फोकस कर सकते हैं। साथ ही डिजिटल पेमेंट लिटरेसी भी बढ़ानी है, लोगों को ये भी सिखानी है कि आप ऑनलाइन अपने मोबाइल का इस्तेमाल करके कैसे पेमेंट कर सकते हैं। अदर मेजर्स हम लोग क्या कर सकते हैं कि एक रेगुलेटरी फ्रेमवर्क होनी चाहिए, एटलीस्ट एक कानून होना चाहिए कि किस तरीके से यहाँ पे फिनटेक कंपनी जो है काम करे। साथ ही यहाँ पे जो फाइनेंशियल सिस्टम है उसकी इंटीग्रिटी का भी सेफगार्ड होना चाहिए कि एटलीस्ट यहाँ पे जो टेक्नोलॉजी को हम लोग यूज़ कर रहे हैं उसको यहाँ पे देखना होगा। जो यहाँ पे आप जानते हो कि फिनटेक कंपनी में कुछ क्रिमिनल मिसयूज़ भी होते हैं, इसका भी रिस्क होता है, तो उसको देखना, उसको समझना, उसको एक्सेस करना, उसको मिटिगेट करना, तो ये सारा काम भी हम लोग कर सकते हैं। साथ ही जो लीगल फ्रेमवर्क है उसको मॉडर्नाइज कर सकते हैं, जिससे कि जो लीगल यहाँ पे लैंडस्केप है उसको अनेबल कर सके। It means कि यहाँ पे ग्रेटर तरीके से लीगल क्लैरिटी होनी चाहिए, सर्टेनिटी होनी चाहिए कुछ फिनटेक एक्टिविटीज़ के आस्पेक्ट में। तो ये सारा काम हम लोग कर सकते हैं। It means कि कानून यहाँ पे बना सकते हैं, साथ ही साथ यहाँ पे इंटीग्रिटी जो फाइनेंशियल सिस्टम का है उसको सेफगार्ड प्रोवाइड कर सकते हैं, मॉडर्नाइज कर सकते हैं, जो भी लीगल कानूनी तरीके कानूनी तरीके से जो फ्रेमवर्क है उसको भी हम लोग यहाँ पे मॉडर्नाइज कर सकते हैं। तो इस तरीके से यहाँ पे बताया जा रहा है कि फिनटेक कंपनी जो है हम लोग उसको और कैसे बेटर कर सकते हैं। अब कुछ इस, इस कुछ इसी से रिलेटेड यहाँ पे आपका कॉन्सेप्ट है, जैसे कि न्यू बैंक। आज के डेट में न्यू बैंक का काफ़ी कॉन्सेप्ट चल रहा है और न्यू बैंक कहने का मतलब है कि ये आपका ऑनलाइन बैंक है। ऑनलाइन ओनली यहाँ पे फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी है, फिनटेक कंपनी है, जो कि यहाँ पे आपका मोबाइल ऐप के थ्रू आप लोग अपना बैंक इस्तेमाल कर सकते हो। जैसे कि आप देखते हो कि रेजर पे हो गया, एक्स हो गया, ये एपीफाई हो गया, तो ये सब कुछ ऐसे मोबाइल ऐप है जिसके थ्रू आपको ऑनलाइन बैंकिंग सर्विस प्रोवाइड किया जाएगा। तो आज के डेट में आप बैंक का देखते हुए फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, बट अगर कहीं पे भी न्यू बैंक है तो न्यू बैंक मैंने कहने का मतलब है कि ये ऑनलाइन बैंक है, ठीक है। यहाँ पे आप देखो कि एक रिलेटेड कॉन्सेप्ट से जो चैलेंजर बैंक है ना, वो भी यहाँ पे टेक्नोलॉजी का ही यूज़ करते हैं और इसी के साथ साथ आपका बैंकिंग प्रोसेस जो है यहाँ पे आपको प्रोवाइड किया जाता है। ये डिफरेंट है, यानी कि जो ट्रेडिशनल बैंक वगैरह आज के डेट में आपको देखने को मिलेगा, तो इसकी प्रेजेंस जो है वो बहुत ही छोटी है। अभी तो ये निकल कर ही आया, तो धीरे धीरे इसको टाइम लगेगा, लोग इसको एक्सेप्ट करेंगे। कन्वर्जेंस कहा जा रहा है फाइनेंशियल सर्विस और टेक्नोलॉजी का, तो फाइनेंशियल आप देखो फिनटेक किससे बना है, फाइनेंस से और टेक्नोलॉजी से। तो फाइनेंस कहाँ कहाँ से आती है, तो ये बैंक हो गई, पेमेंट हो गई, एनबीएफसी है, सिक्योरिटी ब्रोकिंग है, वेल्थ मैनेजमेंट है, डिस्ट्रीब्यूशन है। वहीं टेक्नोलॉजी की बात करें तो इसमें आपका हार्डवेयर प्रोवाइडर है, सॉफ्टवेयर है, क्लाउड प्रोवाइडर है, प्लेटफॉर्म प्रोवाइडर है। तो ये दोनों मिलके आपका फिनटेक टेक्नोलॉजी बनता है। किस तरीके से क्या क्या ग्रोथ ड्राइवर है, क्या क्या है हमारे देश में जिससे कि फिनटेक टेक्नोलॉजी जो है आगे बढ़ रही है, फिनटेक आगे बढ़ रही है। तो सबसे पहले टेक्नोलॉजिकल इनोवेशन है। हम लोग अपने देश में जितनी भी न्यू बिजनेस मॉडल को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं ना, वो यहाँ टेक्नोलॉजी बेस्ड है, चाहे वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस हो, चाहे वो मशीन लर्निंग हो। वहीं अगर हम लोग देखें तो हमारी इंटरनेट और जो स्मार्टफोन पेनिट्रेशन है वो बढ़ती ही जा रही है। हमारे यहाँ जिस हिसाब से पॉपुलेशन है उस हिसाब से आप देखो कि हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा मोबाइल पेनिट्रेशन हो चुका है। तो इंडिया सेकेंड लार्जेस्ट यहाँ पे नंबर ऑफ़ स्मार्टफोन यूज़र्स है। जितने भी स्मार्टफोन है आप लोग समझ सकते हो कि पूरे देश भर में हम लोग सेकेंड नंबर पे आते हैं। साथ ही हम लोग सेकेंड लार्जेस्ट इंटरनेट यूज़र्स भी है। तो ये भी आप लोग देख सकते हो कि बहुत बड़े हम लोग यूज़र्स भी है। साथ ही हम लोग मोबाइल का भी हमारे यहाँ जो है एक लोग के पास दो तीन मोबाइल देखने को मिलता है। तो ऑब्वियस है कि हमारे देश में मोबाइल फ़ोन्स का जो इस्तेमाल है वो बहुत ज़्यादा होता है। फेवरेबल डेमोग्राफी भी है। 65% जो हमारे इंडियन पॉपुलेशन है वो यहाँ पे 35 साल से नीचे की है। It means कि हमारे यहाँ की यूथ पॉपुलेशन ज़्यादा है। तो जहाँ पे भी यूथ पॉपुलेशन ज़्यादा है तो आप समझिए कि उस देश का डेवलपमेंट जो है काफ़ी बेटर तरीके से हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे आपका जो है यूथ डेवलपमेंट है, जो हमारे यहाँ के नवयुवक है वो हमारे देश की आगे बढ़ के जो है कहीं ना कहीं हमारे देश का नाम रोशन करेंगे। तो इसलिए इंडिया में आप देख सकते हो कि 140 मिलियन मिडिल इनकम है और 21 मिलियन हाई यहाँ पे इनकम हाउस होल्ड होगा जो कि 2030 तक होगा। साथ ही फाइनेंशियल इंक्लूजन इनिशिएटिव लाया गया है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को यहाँ पे बैंक अकाउंट के साथ जोड़ना। तो जब मोदी जी आए थे तो प्रधानमंत्री जनधन योजना लेकर आए हैं, जिससे कि ज़ीरो अकाउंट ज़ीरो बैलेंस में लोगों की यहाँ पे बैंक अकाउंट ओपन करना है। तो यहाँ पे प्रधानमंत्री जनधन योजना है, यहाँ पे दीनदयाल अंत्योदय योजना, नेशनल रूरल एम्प्लॉयमेंट यहाँ पे मिशन है। डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र है, डीबीटी है, जिसमें क्या होता है कि सरकार के द्वारा जो है अगर मान लीजिए कि किसी फार्मर को पैसे देने हैं पीएम किसान के थ्रू, तो सरकार के द्वारा जो है ये डायरेक्ट जाता है फार्मर के अकाउंट में। बीच में पहले बिचौलिया होते थे, अब इनको हटा दिया गया है, तो ये डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र है। अटल पेंशन योजना है, जिसके तहत आप लोग देखो कि पेंशन जो आपको सिक्सटी ईयर्स के बाद देना है तो उसके लिए यहाँ पे प्रीमियम आप भर सकते हो। तो it means कि आप देख सकते हो कि हमारे यहाँ क्यों फिनटेक जो है इतना ज़्यादा बूस्ट हुआ, क्योंकि हमारे यहाँ टेक्नोलॉजी यहाँ पे इनोवेशन हो रही है, साथ ही साथ ज़्यादा से ज़्यादा लोग स्मार्टफोन्स और इंटरनेट यूज़ कर रहे हैं, फेवरेबल डेमोग्राफी भी है और फाइनेंशियल इंक्लूजन भी इनिशिएटिव हमारे देश में काफ़ी हद तक लिया गया है। So this is all about fintech, जिसमें कि हमने देखा यहाँ पे कि फिनटेक है क्या, फिनटेक इंडस्ट्री की क्या हालचाल है देश में, और काफ़ी अच्छे तरीके से फिनटेक हमारे देश में चल रही है, तो उसके पीछे क्या रीज़न है, लेकिन कुछ चैलेंजेस फेस कर रही है उसको भी हमने देखा, और लास्टली यहाँ पे वे फॉरवर्ड भी हम लोग देखें।
अब आते हैं यहाँ पे service domestic regulation S D R. तो ये है क्या समझते हैं। Recently sixty seventh member country जो है डब्ल्यू टी ओ के, उनके द्वारा ये नेगोशिएशन को यहाँ पे कंक्लूड किया गया, जो कि है सर्विस डोमेस्टिक रेगुलेशन। चलिए देख लेते हैं trade in service and general agreement on trade in service, जिसको गैट्स भी कहते हैं। तो देखिए सर्विस सेक्टर्स जो होता है ना वो डायनेमिक है। अगर आप देखो प्राइमरी सेक्टर जो कि एग्रीकल्चर पे बेस्ड है और आपका सेकेंडरी सेक्टर है जो कि मैन्युफैक्चरिंग पे बेस्ड है, लेकिन अगर हम लोग सर्विस सेक्टर की बात करें तो इसका नेचर बहुत डायनेमिक है और फास्टेस्ट ग्रोइंग सेक्टर भी है पूरे ग्लोबल इकॉनमी में। सिक्सटी परसेंट जो वर्ल्ड की G P G D P है ये वैल्यू एडेड टर्म से है और फिफ्टी परसेंट जो है वो आपका यहाँ पे एम्प्लॉयमेंट से। तो ओवर फिफ्टी परसेंट ये एम्प्लॉयमेंट का है, सिक्सटी परसेंट जो वर्ल्ड की जी डी पी है वो वैल्यू एडेड टर्म से है। अगर हम लोग यहाँ पे इंटरनेशनल ट्रेड रूल्स जो कि यहाँ पे सर्विस के ऊपर है और इसको गार्ड्स के द्वारा यहाँ पे आपका गवर्न किया जाता है। और गार्ड्स कहाँ से निकल कर आए तो उरुग्वे राउंड जो कि आपका जनवरी 1995 से ही निकल कर आया। इसमें क्या है कि कुछ रूल्स दिए गए हैं कि कैसे जो है सर्विस ट्रेड्स जो है वो सारे सर्विसेज में यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। अब दो एक्सेप्शन के साथ रखा गया है। It means कि जो सब सर्विस यहाँ पे सप्लाई की जाती है वो गवर्नमेंटल अथॉरिटी के एक्सरसाइज में की जाती है। कवरेज मेजर्स अगर हम लोग देखें तो एयर ट्रैफिक राइट्स को और सर्विसेज को ये अफेक्ट करती है, जो कि डायरेक्टली यहाँ पे एयर ट्रांसपोर्ट सर्विस से भी रिलेटेड है। तो ये दो बात हो गया कि यहाँ पे जो भी आपका गवर्नमेंट अथॉरिटी के बेसिस पे जो सर्विस सप्लाई किया जा रहा है उसको इस गार्ड से बाहर रखा गया है और साथ ही जो एयर ट्रांसपोर्ट सर्विस में प्रोवाइड किया जा रहा है उससे इसको बाहर रखा गया है। गार्ड्स कहाँ एप्लीकेबल है तो चार मोड में यहाँ पे एप्लीकेबल है, चार चार तरीके के सर्विस में एप्लीकेबल है। अब ये कौन चार तरीके का सर्विस कौन कौन सा है तो ये चारों मोड हम लोग यहाँ पे पहले देख लेते हैं। मोड फर्स्ट है जो कि क्रॉस बॉर्डर सप्लाई है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि जब सर्विस जो है वो एक टेरिटरी से दूसरे कंट्री की टेरिटरी में जाती है तो यहाँ पे ये सर्विस प्रोवाइड किया जाता है। और सेकंड मोड है कंजप्शन अब्रॉड कि जो लोग यहाँ पे बाहर रह रहे दूसरे देश में रह रहे तो उनको भी यहाँ पे सर्विस जो है मिलना चाहिए। थर्ड है कमर्शियल प्रेजेंस, it means कि जब सर्विस सप्लायर जो है एक मेंबर के वो एक कमर्शियल प्रेजेंस इस्टेब्लिश करते हैं दूसरे मेंबर के टेरिटरी में तो it means कि वो यहाँ पे सर्विस प्रोवाइड करते हैं। जैसे आप देख सकते हो कि हमारे देश का जो बैंक है एस बी आई, वो आपको दूसरे देश में भी देखने को मिलेगा। इसका क्या मतलब होता है कि हमारे देश के लोगों को तो यहाँ पे सर्विस प्रोवाइड किया जा रहा है, बट दूसरे देश में भी अगर एस बी आई है तो वो वहाँ की भी बैंकिंग फैसिलिटी जो है वहाँ के लोगों को प्रोवाइड किया जा रहा है। मोड फोर क्या है कि movement of natural pension person, ठीक है। तो जब इंडिविजुअल अगर आप देखो एक डब्ल्यू टी ओ के मेंबर जो है वो टेम्प्रेरी यहाँ पे दूसरे कंट्री के टेरिटरी में इंटर करते हैं तो उनको यहाँ पे टेम्प्रेरी बेसिस पे भी सर्विस प्रोवाइड किया जाता है। एक तो होता है कि मान लीजिए कि इंडिया से अगर सर्विस यहाँ पे बांग्लादेश में प्रोवाइड किया जा रहा है तो बांग्लादेश में अगर रहने वाले लोग हैं तो उनको पूरी तरीके से सर्विस मिलेगी, लेकिन अगर मान लीजिए कि इंडिया से कुछ लोग जो है चार दिन के लिए या चालीस दिन के लिए अगर बांग्लादेश जा रहे हैं तो भी उनको यहाँ पे सर्विस दी जाएगी। तो ये दोनों बात यहाँ पे दोनों मोड में आपका दिया गया है। फाइन।
अब यहाँ पे समझते हैं कि सर्विस डोमेस्टिक रेगुलेशन है क्या और इसकी बेनिफिट क्या है। यहाँ पे इलेवन जो मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस है इसमें इसको लॉन्च किया गया था, वो भी ब्यूनस एयर्स में 2017 में। मेंबरशिप क्या है तो सिक्सटी सेवन्थ एग्रीड मेंबर है, जिसमें कि डेवलप्ड और डेवलपिंग कंट्रीज़ दोनों हैं। यहाँ पे अगर दोनों को मिला दे तो ये 90 परसेंट हमारे वर्ल्ड का ट्रेड होगा, जैसे कि यूएसए भी है, चाइना है, यूरोपियन यूनियन है और ब्राज़ील है। सेकेंड चीज़ है इनकॉर्पोरेशन, यानी कि न्यू जो डिसिप्लिन है इसके अंदर आप देखो कि एडिशनल कमिटमेंट होता है, जितने भी मेंबर सर्विस है वो यहाँ पे गैट्स शेड्यूल के तहत यहाँ पे कमिटमेंट किए, और जो यहाँ पे सिग्नेटरीज़ हैं उनका यहाँ पे मानना है कि वो पैक्ट को जो है ये छोड़ सकते हैं ओपन फॉर अदर कंट्रीज़ जो कि इसको ज्वाइन करे, यानी कि इस पैक्ट में जो है पूरी तरीके से ओपन है कि कोई भी देश इसको आकर ज्वाइन कर सकते हैं। इससे क्या होगा, इससे बेनिफिट ये होगा कि कॉस्ट ऑफ सर्विस ट्रेड जो है ये एस्टिमेट किया जा रहा है कि यहाँ पे सेकेंड यानी कि डबल ये हाई हो जाता है एज कॉस्ट ट्रेड जो है वो गुड्स के लिए। एसडीआर जो है वो काम करते हैं जितना भी कॉस्ट यहाँ पे लगता है उसको कम करने के लिए। इससे क्या है कि कम्बर्सन जो प्रोसीजर है उसको चेक किया जाएगा ऑब्जेक्टिव वगैरह को लेकर, तो वो छोड़िए यहाँ पे आप लोग देखो कि एसडीआर प्रोसेस होता क्या है। एसडीआर में आपका ऑब्जेक्टिव है, मीन्स है, एप्लीकेशन है, बेनिफिट है और अदर बेनिफिट है। ऑब्जेक्टिव क्या है कि यहाँ पे गुड रेगुलेटरी करनी है, यानी कि यहाँ पे आप देखो कि जो ट्रेड रेस्ट्रिक्शन रेस्ट्रिक्टिव इफेक्ट्स है उसको यहाँ पे यानी कि जो सप्लाई किया जा रहा है सर्विसेज का उसको यहाँ पे बेटर तरीके से प्रोवाइड करना है। मीन्स है कि यहाँ पे न्यू डिसिप्लिन होनी चाहिए हमारे देश में। थर्ड है यहाँ पे एप्लीकेशन कि डिसिप्लिन जो है वो यहाँ पे अप्लाई होगा, जो भी लाइसेंस और क्वालिफिकेशन की ज़रूरत होगी या फिर प्रोसीजरल और टेक्नोलॉजी स्टैंडर्ड की ज़रूरत होगी जिसमें भी सर्विस प्रोवाइड किया जाएगा। बेनिफिट की बात की जा रही है कि यहाँ पे जो फॉरेन सर्विस प्रोवाइडर है उनको काफ़ी मदद मिलेगा कि वो यहाँ पे जो प्रोसीजर है होस्ट कंट्री में जो यहाँ पे आपको ऑपरेशन करना है तो उस चीज़ को एक्सेस कर पाएंगे और समझ पाएंगे। साथ ही लीगल सर्टिनिटी भी एश्योर किया जाएगा, उनको कानूनी तौर पे यहाँ पे प्रोटेक्शन भी दी जाएगी। अदर बेनिफिट्स क्या है कि यहाँ पे आप लोग देखो कि जो ट्रेड कॉस्ट है, जो व्यापार करने में जो खर्चे होते हैं वो कम हो पाएंगे, और जो ब्रॉडर ट्रेड बेनिफिट्स है यानी कि जो हम लोग एक दूसरे कंट्री से जो हमारा जो बॉर्डर टच होता है तो उससे भी हमारी जो यहाँ पे जनरेशन है वो ज़्यादा से ज़्यादा हो पाएगी, हमारी बिजनेस क्लाइमेट भी इम्प्रूव हो पाएगी। ओके, लेकिन कंसर्न देखने को मिल रहा है एसडीआर में, तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि कंसर्न ये है कि एक कॉम्पिटिंग है और पैरेलल मैकेनिज्म है यहाँ पे, और पैरेलल मैकेनिज्म भी है जिससे कि कुछ सेम ऑब्जेक्टिव यहाँ पे हम लोग परस्यू कर सके, और वो भी डब्ल्यूटीओ के बिना। गैट्स में क्या है ना कि मेंबर कंट्रीज़ को ये अलाउ किया गया है कि जो मार्केट एक्सेस है वो एक्सटेंड कर सकते हैं, ठीक है, और बहुत तरीके के सर्विस सेक्टर्स जो है यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। फॉर एग्जांपल आप देखो यूएस है, कनाडा है, यूरोपियन यूनियन है, जिसमें कि कुछ रेस्ट्रिक्टिव यहाँ पे मार्केट एक्सेस है इंडिपेंडेंट प्रोफेशनल को लेकर, और जो कि मोड फोर फोर यूज़ करते हैं, जो मोड फोर है इसमें क्या है कि यहाँ पे मान लीजिए कि कोई इंडिविजुअल है डब्ल्यूटीओ मेंबर के, अगर वो टेम्प्रेरी बेसिस पे भी दूसरे कंट्री में रह रहे हैं तो उनको भी यहाँ पे सर्विस प्रोवाइड की जाएगी, तो उनको भी प्रोवाइड किया जाता है। और साथ ही साथ यहाँ पे वर्किंग पार्टी है डोमेस्टिक रेगुलेशन में, इसको 1999 में यहाँ पे स्टैब्लिश किया गया था, जिसमें कि कुछ डिसिप्लिन जो है वो डोमेस्टिक रेगुलेशन में रखा जाता है कि क्या क्वालिफिकेशन की ज़रूरत है, क्या प्रोसीजर होनी चाहिए, टेक्नोलॉजी टेक्निकल स्टैंडर्ड क्या होनी चाहिए, लाइसेंस की क्या ज़रूरत है, तो ये सारी चीज़ों को यहाँ पे देखा जाता है।
कंक्लूजन में बताया जा रहा है कि जो न्यू डिसिप्लिन लाई जा रही है इससे जो हमारा यहाँ पे डायनेमिक और फास्ट ग्रोइंग सेगमेंट रहा है ग्लोबल आउटपुट में, इस चीज़ को एड्रेस किया जाएगा। और 2020 के हिसाब से बताया जा रहा है कि मोर देन 70% जो डब्ल्यू टी ओ के मेंबर हैं उनके द्वारा ये कंक्लूड किया गया है कि at least one regional trade agreement तो होना चाहिए, जिसमें कि डोमेस्टिक रेगुलेशन की प्रोविज़न होनी चाहिए जो कि गैट्स के बियॉन्ड हो। और हमें यहाँ पे ज़रूरत है कि एक कम हेजिटेशन हो, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा हम लोग अपने ऑब्जेक्टिव, रीजनेबल, इम्पार्शियल एग्रीमेंट को आगे लेकर चले और जो हेजिटेशन है उसको कम से कम कर सके। Okay, so guys this is all about यहाँ पे एस डी आर, जो कि हम लोग समझे कि सर्विस डोमेस्टिक रेगुलेशंस क्या है और फोर मोड ऑफ सप्लाई क्या है। यहाँ पे गैट्स को भी समझे और इसकी बेनिफिट क्या है ये समझे, साथ ही साथ यहाँ पे क्या कंसर्न है उस चीज़ को देखें एंड फाइनली यहाँ पे कंक्लूजन देखें। So guys this is all about today's lesson और जितनी भी rest of the lesson article यहाँ पे बची है मैं उसको कल फिनिश कर दूँगी। तो I hope कि आपको ये वीडियोस अच्छे लगे होंगे, थोड़ी हेल्पफुल लगी होगी। तो अगर हेल्पफुल लगती है तो उसके लिए आप लाइक कर सकते हैं और हमारे साथ जुड़ने के लिए डेली बेसिस पे Vision Ias के करंट अफेयर्स वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा आपको कोई भी डाउट क्वेरी सजेशन है तो आप फ्री हो कमेंट करने के लिए। मिलती हूँ कल इसी टाइम पे, आज के लिए बस इतनी। Thank you.